नमस्ते दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि मैं आज आप सभी के लिए एकदम नया कॉन्सेप्ट लेकर आया हूं कि कैसे आप गिरती हुई ब्याज दरों में भी post office में ऐसी स्कीमों में आप 8.4% interest rate की दर से आप अगले पाँच सालों तक ब्याज ले सकते हैं। तो दोस्तों, आपको पता ही है कि लॉकडाउन की स्थिति में बैंक हो चाहे post office हो, सभी की स्कीमों में ब्याज दरों में हमेशा कमी आती रही है। लेकिन दोस्तों, आज की वीडियो आप पूरी देख लेते हैं, इस कॉन्सेप्ट को आप जान लेते हैं तो आप भी अगले पाँच सालों तक 8.4% की दर से आप Rd स्कीम में interest rate ले सकते हैं। दोस्तों, आगे जानते हैं हम कि कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे करना है आपको, प्रक्रियाएं क्या हैं। दोस्तों, मैं हूं अमित कुमार और आप देख रहे हैं Amit three mountain YouTube channel. दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की नई अपडेट्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं ताकि वीडियो का पहला नोटिफिकेशन आपको ही मिले। तो चलिए दोस्तों, शुरू कर लेते हैं कि वो हिडन फीचर क्या है Rd स्कीम में कि जिसके आप जानने के बाद आप, आप भी post office की स्कीम्स में 8.4% के रेट से आप interest rate पा सकते हैं अगले पाँच सालों के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, post office की Rd स्कीम में एक हिडन फीचर है जिसके बारे में कम ही लोगों को पता है, और यदि आप नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि यदि आपने Rd स्कीम खोला है तो पाँच सालों के चलाने के बाद आप अगले पाँच सालों के लिए और एक्सटेंड कर सकते हैं अथवा पाँच सालों के लिए और आगे चला सकते हैं अथवा कुल दस सालों तक आप इसे चला सकते हैं। दोस्तों, इस बात को समझिए, यदि आपने एक अक्टूबर 2015 से लेकर 31 मार्च 2016 तक आपने Rd account post office में खुलवाया है तो उसका उस समय का interest rate 8.4% था। अब दोस्तों, उसी दौरान खोले गए Rd account को यदि हम अगले पाँच सालों के लिए और एक्सटेंड कर दें तो वो अगले पाँच सालों के लिए भी आपको 8.4% की रेट से ही आपको ब्याज दर मैच्योरिटी के रूप में मिलेगी। जो अभी ब्याज दरें हैं post office में Rd की स्कीम की वो है 5.8%। दोस्तों, 1 अक्टूबर 2015 के बाद सभी खोले गए Rd खाते अक्टूबर 2020 से मैच्योरिटी होने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, इस बात को समझिए, यदि आपने मैच्योरिटी करवा लिया तो फिर आप एक नया अकाउंट जरूर खोलेंगे। लेकिन दोस्तों, जब आप नया Rd खोलेंगे तो अभी जो रेट इंटरेस्ट चल रही है वो है 5.8%। लेकिन दोस्तों, मैंने जो कॉन्सेप्ट तैयार किया है उसके अनुसार यदि आप उसी Rd खाते को मैच्योरिटी को ना लेकर अगले पाँच सालों तक यदि आप एक्सटेंड कर लेते हैं तो आपको भी 8.4% के ब्याज दर से ही मैच्योरिटी मिलेगी। दोस्तों, यह रूल्स है Rd स्कीम में, यदि आपने जब खाता खुलवाया है उस समय के जो ब्याज दर रहते हैं, यदि आपने एक्सटेंड करवाया तो आपको पिछला दर ही दिया जाता है। दोस्तों, इंडिया पोस्ट साइट के जो लिंक है मैंने वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है Rd स्कीम्स के बारे में, आप वहां भी जाकर सीधे देख सकते हैं। और दोस्तों, आगे चलते हैं और जानते हैं कि यदि आपने एक्सटेंड करवा लिया तो आपको कितना रुपया का फ़ायदा होगा। तो चलिए दोस्तों, आगे देखते हैं।
दोस्तों, यदि आपने 1 अक्टूबर 2015 से लेकर 31 मार्च 2016 के बीच आपने यदि Rd account खुलवाया है तो मैं आपको दो हज़ार रुपये के डेनोमिनेशन रुपये की राशि में मैं आपको कैलकुलेशन करके बता रहा हूँ। आपको पाँच सालों के बाद 8.4% के दर से आपको मैच्योरिटी एक लाख उनचास हज़ार तीन सौ एक रुपये मिलेगी। यदि इन्हीं खातों को आप पाँच सालों के लिए और एक्सटेंड कर दें, जो इसकी मैच्योरिटी अभी 2020 में या 21 में हो जाएगी, उन खातों को यदि आप पाँच सालों के लिए और एक्सटेंड कर दें तो इसके लिए आपको बस एक एप्लीकेशन देना होता है post office में और आपका खाता जो है वह पाँच सालों के लिए और आगे बढ़ जाएगा। उसमें आपको 8.4% के ब्याज दर से ही आपको पूरे 10 सालों के बाद जो मैच्योरिटी मिलेगी वो मिलेगी तीन लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ छियालीस रुपये।
दोस्तों, यदि हम अपने Rd account को, जिसे हमने 1 अक्टूबर 2015 और 31 मार्च 2016 के बीच खुलवाया था, उन अकाउंट को यदि हम एक्सटेंड नहीं करते हैं और हमें मैच्योरिटी अमाउंट हम ले लेते हैं और एक नई Rd को खोलते हैं तो हमें कितना रुपये का फ़ायदा होगा, और उस मैच्योरिटी अमाउंट को यदि हम एनएससी में डिपॉजिट कर देते हैं तो हमें कितना रुपये का फ़ायदा होगा या लॉस होगा, इस कैलकुलेशन के अनुसार मैं आपको समझाना चाहता हूं। दोस्तों, यदि हम खातों को एक्सटेंड नहीं करेंगे तो हम उस रुपयों को एनएससी में डाल देते हैं तो हमारा कुल रुपया होता है एनएससी द्वारा दो लाख सात हज़ार चार सौ तिरपन रुपये, और नए खोले गए Rd को यदि हम पूरे पाँच सालों तक चलाते हैं तो 5.8% के दर से हमें जो मैच्योरिटी मिलेगी वो मिलेगी एक लाख उनचालीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये। तो दोस्तों, यहाँ देखिए, यदि हम अपने पाँच सालों के Rd account को मैच्योरिटी होने से पहले ही एक्सटेंड कर देते हैं और पाँच सालों के लिए और कुल दस सालों तक हम इसे जमा करते हैं तो हमें मैच्योरिटी के रूप में मिलेगी तीन लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ छियालीस रुपये। लेकिन दोस्तों, यदि हम एक्सटेंड नहीं करते हैं और उस अमाउंट को एनएससी में डाल देते हैं पाँच सालों के लिए तो हमें और एक नई Rd खोलने के बाद हमें जो राशि मिलती है वो मिलती है तीन लाख छियालीस हज़ार आठ सौ छियालीस रुपये। तो दोस्तों, यहाँ पे हमें अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो दोस्तों, यदि आपने भी Rd account खुलवाया है और चला रहे हैं और उसका ओपनिंग डेट 1 अक्टूबर 2015 से लेकर 31 मार्च 2016 के बीच है, तो आप भी अपने Rd account को एक्सटेंड करके पूरे 10 सालों तक चलाकर अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट ले सकते हैं।
यदि आप एक्सटेंड नहीं करते हैं तो आपको अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये का लॉस हो जाएगा। मेरा यह मानना है कि आप सभी को एक्सटेंड करना चाहिए।
तो दोस्तों, यह मेरा सुझाव है, यदि आपको अच्छा लगा तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर करके ज़रूर बताएं, दोस्तों में भी शेयर करें और हाँ दोस्तों, एक लाइक तो ज़रूर कर दें, इससे हमारा मनोबल और बढ़ता है। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।